हेलो एवरीवन, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। सो वंस अगेन आप तमाम लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है और मैं आप तमाम लोगों के बीच प्रेजेंट हूँ, my self rajeev raj singh, एक छोटा सा वीडियो लेकर। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है और अक्सर आजकल मैं जो वीडियो बना रहा हूँ वो अपने प्रोफेशनल सब्जेक्ट से अलग होकर बना रहा हूँ। प्रोफेशनल सब्जेक्ट यानी कि पढ़ाना, जैसे मैं प्रोफेशनल फिजिक्स पढ़ाता हूँ तो उससे ज़रा सा हटके बना रहा हूँ, तो इसको आप अदरवाइज में ना लें, ठीक है। जस्ट मैं बना रहा हूँ, ऐसा मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि आपको बर्बाद करना है, ठीक है। और जहाँ तक जो भी वीडियो बनाया उसमें एक सोशल मैसेज है, उसमें हमने कोई किसी तरह की कोई बात गलत बातें नहीं किया है, ठीक है। चलिए, तो आज का जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि पहले के ज़माने में लोग लव कैसे करते थे, अपने लव का इजहार कैसे करते थे और आज के ज़माने में कैसे करते हैं। तो अगर बात करते हो आज के ज़माने का, तो मेरे से ज़्यादा बेहतर तरीके से आप जानते हो। हाँ, आज से दस साल पंद्रह साल पहले वाला मैं आपको बता सकता हूँ कैसे होता था, मैंने किया नहीं है बट बता सकता हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त करते थे सब चीज़ें, ठीक है। तो देखिए, आज का लव अगर शॉर्ट में बताऊँ तो बड़ा बेकार। रीज़न क्या है कि मान लो कि मार्केट में गए, कोई लड़की अगर पसंद आ गई, केमिस्ट्री क्लास में गए तो कोई पसंद आ गई, फिजिक्स क्लास में कोई और, मैथ क्लास में कोई और, बायो क्लास में कोई और, तो क्या करते हैं ये टपोरी लोग जो हैं ये कहीं से नंबर इकट्ठे करेंगे, किसी के गर्ल्स के थ्रू या बॉयज़ के थ्रू या व्हाट्सएप ग्रुप से कहीं से, और चारों पांचों को मैसेज करने लगेगा हाय हेलो। अब चार पांच में तो एक तो एक दो दो देखते अपना ब्लॉक करके निकल जाती है, ठीक है। एक आध ने थोड़ा सा रिप्लाई दिया तो वो उधर ही अपनी चांदनी बनाने लगते, उधर ही लग जाते हैं। और इनका इतना फास्ट प्रोसेस होता है कि दस से बारह दिन में अपने मंजिल पे जाना चाहते हैं, समझ रहे हो ना। अपनी हर बात कोई व्हाट्सएप पे शेयर करते चलेंगे, टेलीग्राम पे और क्या बोलते हैं उसको इंस्टा पे फटाफट क्विकली बताते चलेंगे। लेकिन अगर यही आप पहले का लव का देखेंगे तो बहुत पेशेंस था यार पहले के लव में, एक जुनून था, एक जज्बा था, समझ रहे हो ना। पहले के लव में क्या होता था कि सबसे पहले लड़का जो है लड़की को पसंद करता था, मान लो कोई अच्छी दिखी, फिर उसकी सर्कल में एक नोटिस होता था, फिर उसको ये दिखाया जाता था कि हम आपको नोटिस करें किसी किसी तरह की हरकत से, ठीक है। उस लड़की तक ये मैसेज पहुंचाया जाता था किसी उसकी सहेली के थ्रू या किसी थ्रू, किसी के थ्रू, एनी how कि हाँ हम आपको मैस मत नोटिस करते हैं, हम आपको लाइक करते हैं, ऐसा थोड़ा सा एक मैसेज आता है, थोड़ा सा कॉमन बात होता था। फिर उसके बाद तीन चार दिन पाँच दिन सोचने के बाद एक छोटा सा love letter लिखते थे लोग। उस love letter को तीन से चार दिन लगते थे, एक पेज का हो तो भी, क्योंकि उस love letter को लिखने के लिए पूरी इमोशंस, पूरी बारीकियां बरती जाती थी। इसमें इमोशन था, दिल का हाल, अपना हाल, उनका हाल, अपनी चाहत क्या है, वो एक इम्प्रेसिव वे में वो अरेंज करते थे। क्योंकि कहते हैं ना कि फ़र्स्ट इंप्रेशन जो होता है वो सबसे बेहतरीन होता है। तो वो फ़र्स्ट इंप्रेशन लेटर के थ्रू होता था। आजकल तो व्हाट्सएप के थ्रू हो रहा है, आजकल तो पैसे के थ्रू हो रहा है कि आपके पास फोर व्हीलर है क्या, आपके पास बाइक है क्या, आज डोमिनोज में पार्टी देंगे क्या। पहले नहीं था यार, पहले एक लेटर के थ्रू इम्प्रेसिव लेटर जाता था जिसमें सारी चीज़ें, एक आर्ट था वो, सारी चीज़ें बॉयज़ जो अपनी तरफ से बता देता था गर्ल्स को। फिर वो पढ़ती थी, समझती थी, दो तीन दिन, चार पाँच दिन बाद किसी एक कॉमन फ्रेंड के थ्रू दो लाइन का लेटर आता था वहाँ से, हाँ मैं ठीक हूँ, तुम भी ठीक हो, ये वो दुनिया जहान, हम लोग जस्ट फ्रेंड रहेंगे या हम इस सब में नहीं पढ़ना चाहते हैं। फिर से दूसरा लेटर जाता, तीसरा लेटर, ऐसे करते पाँच सात लेटर के बाद एक छोटा सा जवाब आता था जिसमें खामोश जुबान, निगाहें झुकी हुई, लेकिन होठों पर मुस्कुराहट होता था। हाँ, इतनी खुशी होती थी बच उस समय लोगों को दिल में, जिसकी परिकल्पना आज व्हाट्सएप ग्रुप वाले नहीं कर सकते इस चीज़ को यार। तो चलिए, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है, तो हम चाहते हैं कि उस लेटर को किस तरह से लिखते थे इम्प्रेसिव वे में, वो थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। आपको अच्छा लगे तो आप आजमाइएगा, लेकिन एक अच्छे कैरियर अचीव करने के बाद, अभी सब में मत पड़िएगा प्लीज़। चलिए तो देखते हैं कि एक इम्प्रेसिव लेटर लिखते कैसे थे। तो जैसे देखो, मुझे अगर मान लो किसी को लेटर लिखना है, ठीक है, तो पहले हम क्या लिखते थे, जैसे hi hello myself Rajeev Raj Singh, ये लिखते थे। उसके बाद क्या स्टार्ट होता था, हम ये नहीं बोलते थे पूज्य पिताजी, पूज्य भाई जी, पूजनीय माता जी, ऐसा नहीं बोलना पड़ता था। उसमें एक इम्प्रेसिव वे होता था। जैसे मैं बता रहा हूँ आपको क्या होता था कि खत तुझे मैं अपने दिलो जान से लिख रहा हूँ, खत तुझे मैं अपने दिलो जान से लिख रहा हूँ, तो मोहब्बत की पहली पहली सलाम लिख रहा हूँ। एक खत तुझे मैं अपने दिलो जान से लिख रहा हूँ, तो मोहब्बत की पहली पहली सलाम लिख रहा हूँ। दिल के हर कोने कोने से, दिल के हर कोने कोने से, दिल के हर कोने कोने से मोहब्बत का ये मैं पैगाम लिख रहा हूँ। ये अपना जो इमोशन है वो बॉयज शेयर करता है। फिर उसके बाद क्या होता है वो देखिए, बॉयज अब उधर से हाल पूछता है लड़की का, चांदनी सी चमक होगी एंड गुलाबों सी मुस्कुराहट होगी आपकी, चांदनी सी चमक होगी एंड गुलाबों सी मुस्कुराहट होगी आपकी, आज नहीं तो कल हमारा दिल अमानत होगी आपकी। मतलब उधर से हाल भी पूछ लिया कि मैं जैसा इमेजिन कर पा रहा हूँ कि एक चांदनी सी मुस्क चांदनी सी चमक होगी आप में, एक हल्की सी फूलों सा नाजुक सा मुस्कुराहट होगा आपके होठों पे, और कॉन्फिडेंस भी बेचारा बता रहा है कि आज नहीं तो कल आप हमारी दुल्हनिया बनेंगी, हमारे दिल आपकी अमानत हो जाएगी आज नहीं तो कल। तो यहाँ पे उसने तीन चार बातें, एक तो लिखने का तरीका दिखा दिया, फिर उनका हालचाल मतलब केयर, वो केयरफुल बंदा है, केयर कर सकता है वो बता रहा है, और एक कॉन्फिडेंस है, जुनून है, वो भी दर्शा रहा है।
फिर उसके बाद क्या लिखता है कि अब लड़के को कन्वीनियंस करता है कि मेरी जो मोटो है, मेरा जो लेटर है, मैं जो इमोशंस दिखा रहा हूँ वो समझने की कोशिश करना। तो उसको वर्ड में लिखता है वो, कोशिश करना मुझे समझने की, क्योंकि पहली पहली बार तुझे अपने दिल का अरमान लिख रहा हूँ। कोशिश करना समझने की, क्योंकि पहली पहली बार तुझे दिल का अरमान लिख रहा हूँ। फिर ये इतना हो जाता है। फिर अब अब अपना अगला टारगेट बताता है कि हम ज़िंदगी में आपके साथ किस ऊंचाई तक जाना चाहते हैं, हम क्या करना चाहते हैं। वो बताता है वो कि अरमानी चाहत है तुझे सीने से लगाऊं, अरमानी चाहत है कि तुझे सीने से लगाऊं और तेरे नशीली आंखों में डूब जाऊं। अब देखिए यहाँ पे रोमांस भी दिखा रहा है वो कि अरमानी चाहत है कि तुझे सीने से लगाऊं और तेरी नशीली आंखों में डूब जाऊं। चाहत है हर ख्वाब नशीली आंखों में डूब जाऊं, चाहत है हर ख्वाब और हर खौफ तक तुझे अपने साथ पाऊं। उसके बाद ये एक ट्रस्ट बताता है, जैसे बोलते हैं ना कि हर खुशी और गर, हर गम में साथ होंगे, तो वो एक लेटर के थ्रू, एक वर्ड के थ्रू बताता है कि चाहत है तुझे हर ख्वाब और तुझे हर खौफ में अपने साथ पाऊं। मतलब तुमसे मैं बिछड़ना नहीं चाहता, अगर मैं खुश हूँ तो उसमें आप साथ रहो, दुख हूँ तो आप साथ रहो। मतलब एक ट्रस्ट। अल्टीमेटली वो लड़का उसके दिल की हर हाल जानने के बाद उससे उसका हाथ मांग रहा, उससे उसका साथ मांग रहा। तो ये पाँच सात लाइन में पूरी हालिया ब्याह हो जाती थी, लेकिन आजकल नहीं हो पाता है। ज़रूर आप फील कीजिएगा कि क्या आजकल ऐसा हो पाता है, नहीं हो पाता है। फ़िलहाल इस सब चीज़ों से दूर है तो बेहतर है। चलिए, जय हिंद, जय भारत, फिर मिलते हैं बहुत जल्द।